तो ये जो एपिसोड होने वाला है स्पेशली Xiaomi lovers के लिए मैं बता रहा हूँ दोस्तों। Redmi lovers, Redmi K thirty S आ गया है दोस्तों। यहाँ पे बाहर इसका सारा स्पेसिफिकेशन पता चल गया, सारा कुछ बताऊंगा दोस्तों, वीडियो पे लास्ट तक बने रहना। Redmi K thirty S के बारे में सारा डिटेल्स में बताने वाला हूँ, बिल्कुल यहाँ पे hundred and ten percent confirm specs बताऊंगा दोस्तों। और प्राइस रेंज कितना रहेगा इंडियन मार्केट में वो भी बताऊंगा, साथ ही साथ दोस्तों किस महीने में किस डेट पे लॉन्च होगा सब कुछ पता चल जाएगा। वीडियो में बने रहिए दोस्तों। वीडियो में अभी तक अगर आपने एक लाइक नहीं किया, एक लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल technojoy logy में अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ऑन कीजिए। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरुआत करते हैं। अब सुनने में आ रहा है दोस्तों एम आई टेन टी का रिब्रांडेड वर्जन होके आने वाला है Redmi K thirty S। अब देखते हैं दोस्तों किस मॉडल का रिब्रांडेड वर्जन होके आएगा, लेकिन हाल ही में दोस्तों टेना सर्टिफिकेशन में इसका लिस्टिंग हो गया है और बहुत ही जल्दी गूगल प्ले कंसोल में भी आने वाला है। तो Redmi की तरफ से Redmi K thirty S मिलने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों क्या क्या खास खास स्पेसिफिकेशन है सारा कुछ बताऊंगा दोस्तों, वीडियो में बने रहिए। और यहाँ पे Redmi K thirty S के लिए क्या आप लोग इंतजार कर रहे हो, इस मोबाइल के लिए क्या आप लोग रुके हुए हो, तो आप लोग नीचे कॉमेंट करके मुझे जरूर बताना। Redmi K thirty S के लिए आप लोग क्या रुके हुए हो। Redmi K thirty Pro के जैसा Redmi का K thirty S नाम का मॉडल आएगा, लेकिन इसमें अच्छा खासा प्रोसेसर आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा, फाइव जी कनेक्टिविटी है। चलिए इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में आपके साथ थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप लोगों को जो डिस्प्ले मिलता है करीब करीब दोस्तों सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच का आप लोगों को डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाएगा। फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन है। यहाँ पे दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्ज या वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का आप लोगों को यहाँ पे रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिल जाएगा स्क्रीन पे। और ब्राइटनेस के बारे में बात करूँ तो पाँच सौ निट्स का मैक्स ब्राइटनेस आप लोगों को इस डिस्प्ले में देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही बड़ा ब्राइटनेस यहाँ पे प्रोवाइड करता है। तो ब्राइटनेस के हिसाब से दोस्तों डेली टू लाइफ यूजर्स में आप लोगों को डे लाइट में या नाइट में हो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस यहाँ पे आप लोगों को Redmi K thirty S provide करा देगा। साथ ही साथ डिस्प्ले के प्रोटेक्शन के बारे में बात करें दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन मिलता है डिस्प्ले के ऊपर, two point five D curve glass का भी प्रोटेक्शन है। तो डिस्प्ले बहुत ही अच्छा होने वाला है दोस्तों। अब आने के बाद ही आप लोगों को डिटेल्स में रिव्यू करके बता पाएंगे। साथ ही साथ कैमरास के बारे में बात करें दोस्तों, यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेटअप आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा, बिल्कुल वैसा ही सेम दोस्तों एम आई टेन टी की तरह आप लोगों को मिलता है। चौसठ मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस है, थर्टीन मेगापिक्सल का यहाँ पे आप लोगों को अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस मिलता है, पांच मेगापिक्सल का मैक्रो मिलता है, ट्वेंटी मेगापिक्सल का सिंगल सेल्फी कैमरा आप लोगों को देखने के लिए मिलता है। दोनों ही कैमरा से आप लोग फ्रंट से और बैक से फोर के थर्टी एफ पी एस से रिकॉर्ड कर सकते हो, thousand eighty P thirty F P S से रिकॉर्ड कर सकते हो। ई I S का भी सपोर्ट है दोस्तों।
कैमरास के बारे में कोई भी दिक्कत नहीं, बहुत ही अच्छा यहाँ पे एक्सपीरियंस आप लोगों को मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे सिक्योरिटीज के बारे में बात करते हैं, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, फेशियल अनलॉक का भी सपोर्ट है। वैसे दोस्तों साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट के बारे में आप लोगों को क्या ख्याल है, इसकी जगह एमोलेड ये लोग लाते हैं, आपके लिए क्या अच्छा रहेगा आप लोग खुद नीचे कमेंट करके बता सकते हो। तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है या ऑन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, आपकी मर्जी से आप लोग बता सकते हो हमें कॉमेंट करके। लेकिन दोस्तों Redmi K thirty S में आप लोगों को साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट कंफर्म देखने के लिए मिल जाएगा। Otherwise RAM and storage variant के बारे में बात करें, यहाँ पे छह जी बी आठ जी बी दोनों ही रैम एंड स्टोरेज वेरिएंट देखने के लिए मिल जाएगा। एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को माइक्रो एस डी कार्ड का सपोर्ट नहीं मिलता। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को कोई एस डी कार्ड का सपोर्ट नहीं मिलता। यहाँ पे बहुत ही माइनर पॉइंट लगा है दोस्तों, दो सौ छप्पन जी बी तक आप लोगों को यहाँ पे मेमोरी मिल सकता है, एक सौ अट्ठाईस जी बी तो यहाँ पे लगभग मुझे पता चला है। वैसे दोस्तों आप लोगों को क्या ख्याल है, इस प्राइस सेगमेंट के अंदर देना चाहिए था इंडियन वालों के लिए तो चाहिए ही चाहिए। तो यहाँ पे आप लोगों को माइक्रो एस डी कार्ड का सपोर्ट, एस डी कार्ड वगैरह कुछ देखने के लिए नहीं मिलता, बिल्कुल सेम मिलता है दोस्तों। आठ जी बी छह जी बी का रैम स्टोरेज वेरिएंट है, एक सौ अट्ठाईस जी बी दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज वेरिएंट आप लोगों को मिल जाता है। तो सबसे बढ़िया बात यार, आप लोगों के मन में एक ख्याल आ रहा होगा कि इसका प्रोसेसर कौन सा रहने वाला है, तो बिल्कुल सेम प्रोसेसर दोस्तों, स्नैपड्रैगन क्वालकॉम की तरफ से एट सिक्सटी फाइव वाला फाइव जी प्रोसेसर आप लोगों को मिल जाएगा। साथ ही साथ ये दोस्तों एड्रीनो का सिक्स ट्वेंटी जी पी यू के साथ आता है, तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे आप लोगों को जी पी यू देखने के लिए मिल जाता है। गेमिंग वगैरह लैग वगैरह कुछ नहीं होगा, फाइव जी है, एकदम आराम से चल जाएगा दोस्तों। Free Fire, Call of Duty जो भी खेलो, यहाँ पे आप लोग पबजी भी इंस्टॉल करके देख सकते हो, बहुत ही अच्छा चलता है। फ्री फायर पबजी का एक्सपीरियंस तो बहुत ही अच्छा चलेगा, कॉल ऑफ ड्यूटी भी अच्छे से चल जाएगा। सेवन एन एम का प्रोसेसर है दोस्तों, बैटरी एफिशिएंसी भी बहुत ही अच्छी तरीके से कर देगा। वैसे आपको इसके लिए क्या ख्याल है दोस्तों, इससे ऊपर वाला प्रोसेसर देना चाहिए था कि नहीं? लेकिन ये बिल्कुल एम आई टेन टी की तरह ही आएगा, तो देखते हैं दोस्तों कैसा रहता है। साथ ही साथ पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, थर्टी थ्री वाट का आप लोगों को फ्लैश चार्जर मिलता है थ्री पॉइंट ज़ीरो वर्जन का, तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे चार्जिंग एक्सपीरियंस मिल जाएगा। करीब करीब दोस्तों एक घंटे के अंदर आपका मोबाइल फुल चार्ज हो जाएगा। एक घंटे पंद्रह मिनट दस मिनट ज़्यादा लग सकता है, लेकिन थ्री पॉइंट ज़ीरो वाला वर्जन है। तो यहाँ पे दोस्तों तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर आप लोगों को मिल जाता है इन the box. Then यहाँ पे दोस्तों सबसे लास्ट मोबाइल का बिल्ड क्वालिटी कैसा देखने के लिए मिलता है, ये भी आपके मन में एक सवाल आ रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों को एल्युमिनियम फ्रेम देखने के लिए मिल जाएगा मोबाइल के चारों तरफ, सामने के साइड में और पीछे के साइड में ग्लास मिल जाएगा दोस्तों। गोरिल्ला ग्लास फाइव का सपोर्ट होता है, बहुत ही अच्छा डिवाइस है, आराम से ले सकते हो। कलर वेरिएंट बहुत ही सारा देखने के लिए मिल जाएगा। वैसे लॉन्च होने के बाद मैं आप लोगों को इसके बारे में डिटेल रिव्यू करके बताऊंगा। साथ ही साथ दोस्तों इसका अनबॉक्सिंग भी आएगा हमारे चैनल में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर ऑन करके रखना। लेकिन यहाँ पे जो प्राइस है इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। इंडियन मनी में आप लोगों को ये डिवाइस कितने रुपया में देखने के लिए मिल जाएगा, तो मेरे अकॉर्डिंग सब कुछ मिला के मैंने एक प्राइस सेट किया। मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों फोर्टी थाउजेंड से लेके फोर्टी थ्री थाउजेंड के रेट में मैंने इसको सेट किया। सब कुछ मिला के देखा मैंने, यही रेंज के अंदर आ रहा है ये डिवाइस। एम आई टेन टी का रिवेंड हो सकता है, बिल्कुल दूसरा कोई फ़ोन का भी रिवेंड हो सकता है, लेकिन इसका जो मॉडल नंबर शो रहा है दोस्तों टेना सर्टिफिकेशन में बिल्कुल एम आई टेन टी की तरह ही है। वैसे इसका जो स्पेसिफिकेशन है सारा कुछ यहाँ से एम आई टेन टी की तरह ही देखने के लिए मिल रहा है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों एम आई टेन टी का यहाँ पे रिब्रांडेड वर्जन होके आ सकता है। तो Redmi K thirty S कैसा मोबाइल रहेगा आपके लिए, कोई भी सवाल या मन में जाग रहा है तो आप लोग हमें कमेंट करके नीचे बता सकते हो। वैसे आप मुझे इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे और फेसबुक पे फॉलो भी कर सकते हो। सबका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। इंस्टाग्राम पे मैं अपडेट्स देता रहता हूँ दोस्तों, आप लोग जाके चेकआउट कर लेना। और कोई मैसेज रहा तो आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हो दोस्तों। सबसे पहले जो मैसेज करेगा उसका रिप्लाई सबसे पहले मिल जाएगा। वैसे ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा जरूर बताना दोस्तों। आज का वीडियो करते हैं यहाँ पे खत्म। Redmi K thirty S बहुत ही जल्दी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। इसका लॉन्च डेट के बारे में आप लास्ट बात करते हैं दोस्तों, नवंबर के फर्स्ट वीक से लेके मिड ऑफ नवंबर को आप लोगों को देखने के लिए मिल जा सकता है Redmi के तरफ से Redmi K thirty S। वैसे बहुत ही अच्छा डिवाइस रहने वाला है दोस्तों, मैं तो बहुत इंटरेस्टेड हूँ इसके लिए। आप लोग क्या इंटरेस्टेड हो, do let us comment below. तो दोस्तों आज वीडियो करते हैं यहाँ पे खत्म। I hope कि आप लोगों को मैंने Redmi K thirty S के बारे में सारा कुछ डिटेल्स में बता दिया। सबसे पहले इसी बात में दोस्तों वीडियो पे कर देना एक लाइक, और हमारे चैनल technojoy logy में अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब करना, बेल बटन को ऑन कर देना दोस्तों। मिलते रहेंगे ऐसी वीडियोस लेटेस्ट लेके। आज के लिए सबका दिन शुभ रहे दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।